Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड कराया जाता है हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions के वीडियो एंड कुछ ऐसे सब्जेक्ट स्पेशली प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जिसकी कंप्लीट सीरीज आपकी चैनल पे प्रोवाइड करा के दी जाती है। fifomethod के बाद हम शिफ्ट हो गए हैं सर Weighted Average Method पे। बात करेंगे, ध्यान से देखना है आपको। ये मैंने जो क्वेश्चन पिक किया है, पहला क्वेश्चन है आपका Weighted Average Method का। तो यहाँ पे ध्यान रखना, मैंने आपसे पहले बताया था fifomethod के काफी कॉन्सेप्ट हम देखेंगे एंड उसके बाद Weighted Average Method के 3 से 4 लेक्चर मैक्सिमम लेके आऊंगा, क्योंकि अगर बच्चों को fifomethod समझाए तो 3 से 4 एग्जांपल इनफ है वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। बट अगर फिर भी बच्चों की डिमांड आती है, नीचे कॉमेंट में आएगा सर कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है या फिर इस टाइप के सम लेके आओ, तो आपके लिए सम लेके आ जाएंगे। चलिए बात करेंगे, देखो इधर छोटा सा एक चेंज आता है जो आपको दिखेगा इस टॉपिक में, क्या दिखेगा उसके बारे में बात करेंगे। स्टोर लेजर अकाउंट में जब आप टेबल ये प्रिपेयर करते हो तो सबसे पहले आपको पता होगा सर सबसे पहला जो रहता है वो हमारा डेट रहता है, और आपने सिखाया था सर पहले में रिसिप्ट रहेगा, नेक्स्ट हमारा सर होता है इशू, लास्ट हमारा होता है बैलेंस। ये आप सीखे हो, यही आपने सीखा था। और अगर मैं टेबल की बात करूं, रिसिप्ट में पहले आता है हमारा यूनिट्स, then आएगा रेट्स एंड उसके बाद आएगा amount. Units, rate, amount, units, amount. यही एक इंपॉर्टेंट चेंज निकल के आता है कि बैलेंस में जब आप रेट नहीं लिखते हो, क्यों रेट नहीं लिखा जाएगा और क्यों ये सर Weighted Average Method है, उसका कॉन्सेप्ट समझेंगे जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप करना मेरे साथ स्टार्ट करोगे ना, तब समझ में आएगा। चलिए इसको शिफ्ट करते हैं। I hope हर एक बच्चे को टेबल तो समझा होगा। चलिए क्वेश्चन मैं स्टार्ट करता हूं। From the following information of the March 2014, calculate the cost of goods sold. दो चीज पहले पूछा COGS बता दो, and value of closing stock by the following methods. fifomethod already ये क्वेश्चन मैं आपको fifomethod के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करवा चुका हूं। Weighted Average Method की बात कर रहे हैं, क्लियर है? बिल्कुल सर। तो चलिए डेट है, परचेज में क्वांटिटी रेट है, सेल्स में डेट एंड क्वांटिटी है। वैसे भी सेल्स में मैंने बताया था आपका रेट कोई इफेक्ट नहीं करता क्योंकि हम लोग कॉस्ट पे वैल्यूएशन करते हैं। डेट में ध्यान रखना फर्स्ट तारीख को परचेज की डेट है, तो आप परचेज की एंट्री रिकॉर्ड करो। ध्यान रखना डेट में फर्स्ट, अगर मैं डेट की बात करूं कौन सा मंथ है आपका सर, मार्च, तो फर्स्ट थ्री फोर्टीन का डेट है। क्लियर है? चलिए कितनी क्वांटिटी अगर मैं बात करूं, यूनिट है सर टू थाउजेंड, देखना बहुत सिंपल टॉपिक है। रेट दिया है सर टेन का, तो मल्टीप्लाई करोगे सर ये ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर है? इशू वाला कॉलम सिंपल है, खाली रहेगा सर, परचेज में हुआ। जब बैलेंस में रिकॉर्ड करता हूं तो ध्यान रखना क्वांटिटी में रिकॉर्ड करूंगा, यूनिट कितना सर था, यूनिट सर था टू थाउजेंड एंड यहां पे अमाउंट कितना था ट्वेंटी थाउजेंड। किसी बच्चे को इसमें कोई डाउट कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और एक एंट्री के बाद मैं हमेशा बोलता हूं एक लाइन जरूर ड्रॉ करो, क्लैरिटी मिले सर। एक एंट्री हमारी होगी, एक के बाद दो तारीख की एंट्री आएगी, डेट मैच करना कौन सा डेट पहले आएगा सर, दो तारीख का डेट है क्योंकि सेल्स में पहली डेट हमारी सिक्स की आई है, तो दो तारीख परचेज की एंट्री आप रिकॉर्ड करो। दो तारीख परचेज में कितने, अगर मैं आपसे बात करूं सर थ्री हंड्रेड क्वांटिटी, ध्यान से समझना बहुत सिंपल सा टॉपिक और ये इंपॉर्टेंट लाइन आ रही है। थ्री हंड्रेड रेट की बात करूं सर बारह दिया है तो मल्टीप्लाई करो, क्लियर है। अब ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप समझो, fifo method में आप क्या करते थे, fifo method में सर बैलेंस को रिकॉर्ड करता था, उसके बाद जो न्यू परचेज आता था वो रिकॉर्ड हो जाता था। बट आपका वेटेड एवरेज कॉन्सेप्ट और सिंपल बना देता है आपका, काफी बच्चों को हार्ड लगता है बट मुझे लगता है बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सिंपल कैसे देखो इधर पर पहले से कितना मेरे पास सर बैलेंस था टू थाउजेंड, अभी आपने कितना परचेज किया सर थ्री हंड्रेड, तो टोटल कर लो टू थाउजेंड प्लस थ्री हंड्रेड, तो बहुत इजीली आंसर मिलेगा सर टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड। मतलब जितना आपके पास पहले था प्लस आपने जो न्यू परचेज किया, क्वांटिटी क्वांटिटी में प्लस, या फिर बोल सकते हो आप यूनिट्स यूनिट प्लस करो एंड अमाउंट अमाउंट प्लस करो। पहले कितना था अमाउंट सर ट्वेंटी थाउजेंड, अभी कितना है सर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दोनों प्लस करोगे तो आएगा twenty three thousand six hundred. Clear है कि नहीं है? बिल्कुल सिंपल टॉपिक था, बिल्कुल सिंपल टॉपिक था। बट बच्चों को एक छोटा सा डाउट यहां पे जरूर क्रिएट होगा। सर डाउट क्रिएट ये हो रहा है, पहला जो क्वांटिटी था उसका रेट टेन था, सेकंड जो क्वांटिटी आई है सर उसकी ट्वेल्व है, मींस बारह रुपए का रेट है। तो सर यहां पे रेट मेंशन नहीं है तो कितने का रेट लिया जाएगा वो ये टॉपिक बताता है, वेटेड एवरेज। अब ये बोल रहे भाई एवरेज करो, एवरेज कैसे किया जाएगा ध्यान से देखेंगे अगली लाइन में, जब सेल आएगा तब कैसे करना, ध्यान से देखो आप।
यहाँ तक डाउट नहीं? एक तारीख की एंट्री हो गई, दो तारीख की एंट्री हो गई, उसके बाद सर दस तारीख का परचेज है, बट उससे पहले आप यहाँ पे देखो सिक्स का सेल है आपका, तो बहुत सिंपल आंसर और बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ये लाइन अगर समझ गया तो वेटेड एवरेज के कॉन्सेप्ट की कहानी आपको बहुत सिंपल तरीके से समझ में आती है। छह तारीख की एंट्री की बात होगी सर, परचेज का कॉलम खाली आपको दिखने वाला है, सेल्स में क्वांटिटी दिखेगा बारह सौ, इसमें किसी बच्चे को डाउट नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकल के आएगा सर ये, क्या सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं बोलूँगा, अगर आपने ये फाइंड आउट कर लिया सर इसका रेट कितना है तो वेटेड एवरेज आपके लिए बहुत आसान बन जाता है। तो इसका रेट का कॉन्सेप्ट कैसे चलेगा ध्यान से देखो सर, रेट का कॉन्सेप्ट ध्यान से देखो, देखो और बहुत सिंपल सा लाइन है, ध्यान से देख लो। अमाउंट डिवाइड बाय क्वांटिटी कर दूँगा, कैलसी उठा लो, कैलसी पे लिखो 23,600 डिवाइड बाय 2300, कैलसी पे करना है 23,600 डिवाइड बाय 2300, 2300 और डिवाइड करके बताओ मुझे क्वांटिटी, सॉरी रेट कितना मिला
Ten point two six
आपको, मिला 10.26।
six
ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ध्यान से देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है 10.26। बार बार ध्यान से देख लो, यहां पे मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं कि ये कैसे रेट मिला है मुझे, ये रेट कैसे मिला सर, मैं मेंशन कर दे रहा हूं, rupees divide by quantity, divide by quantity. बहुत सिंपल सा ट्रिक है, जब आप ध्यान रखना सेल के टाइम पे रेट फाइंड आउट करोगे सर, बहुत सिंपल सा ट्रिक है, उसके ऊपर जाना, अमाउंट डिवाइड बाय क्वांटिटी करना, बहुत इजीली आंसर मिल जाएगा। फिर मल्टीप्लाई कर दो भाई, 1200 मल्टीप्लाई 10.26 करो और मुझे आंसर बताओ कितना आएगा,
twelve thousand three hundred twelve
12,000।
three hundred twelve
clear है? I hope हर एक बच्चे को समझा होगा, नहीं समझा सेल का कॉन्सेप्ट आगे भी देखेंगे, सीखेंगे कैसे फाइंड आउट किया। देखो इधर कितना था टोटल, अगर मैं आपसे पूछूं बैलेंस कितना था सर 2300, आपने कितना सेल कर दिया सर 1200, बैलेंस कितना बचा तो आप बोलोगे सर 1100। अरे सिंपल सी बात है भाई, 2300 आपके पास यूनिट था, कितना सेल किया सर 1200, तो डिफरेंस माइनस हो जाएगा ना भाई, डिफरेंस माइनस हो जाएगा। बहुत सिंपल लॉजिक है। एंड अमाउंट अमाउंट से माइनस कर दो, मतलब 23,600 माइनस 12,312 कर दो और बैलेंस बताओ कितना।
eleven thousand two hundred eighty eight.
ध्यान से सुन लो हर एक बच्चे मेरी कहानी, वेटेड एवरेज की कहानी बहुत सिंपल सी बोलती है। बैलेंस में जब परचेज की बात होगा, amount amount plus quantity quantity plus. क्या बोला, लाइन रिपीट करता हूं मैंने यहाँ पे, या यहाँ पे एक सिंपल सा लाइन लिख देता हूँ। ये जो आपका जो टॉपिक चल रहा है मैं इंपॉर्टेंट हाईलाइट करके लिख देता हूँ, क्योंकि ये, ये इसी पे पूरी कहानी चलता भाई। इंपॉर्टेंट नहीं बोलूंगा ये तो बोलूंगा भाई बेसिक से इंफॉर्मेशन ये वेटेड एवरेज को लेके। बैलेंस में ध्यान रखना, बैलेंस में आप प्लस किया करो कौन सा सर, परचेज। जब परचेज आता है तो बैलेंस में क्या होता है, प्लस होता है। क्या प्लस होगा सर, यूनिट किससे प्लस हो जाएगा सर, यूनिट यूनिट से प्लस हो जाएगा, कॉमन सी बात है। And rupees means amount amount से प्लस हो जाएगा, सिंपल लॉजिक है। एंड सेल्स की बात जब करता हूं मैं, ये तो परचेज हो गया, बैलेंस से आपका, ध्यान से देख लो, बैलेंस से आपका माइनस होता है जब से आप सेल्स करते हो। क्या सेम वही कॉन्सेप्ट सर, यूनिट से यूनिट माइनस होगा, यूनिट से यूनिट माइनस होगा, एंड रेट, सॉरी रेट बोल रहा हूं, अमाउंट से अमाउंट माइनस होगा। ये कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में थोड़ा सा भी आया तो मैं एक बार जस्ट थोड़ा सा रिपीट कराता हूँ, क्वेश्चन नीचे लेता हूँ, शिफ्ट करता हूँ, क्वेश्चन की जरूरत आगे है ना हमको, पहले ये कॉन्सेप्ट जो बोला मैंने वो आपको समझा देता हूँ। देखो इधर आप क्वेश्चन देखो, इधर ध्यान से देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज वहां पे लिखा के दिया, बहुत बेसिक सी भी चीज है। मैंने बोला जब, जब ध्यान रखना आपका बैलेंस ये परचेज आपने किया तो मैंने क्या बोला था, यूनिट यूनिट से प्लस 2000 यहाँ पे 300, तो आपका आया यहाँ पे देखो 2300 रुपीज, अमाउंट अमाउंट का प्लस होगा, 20,000 का 3600 में प्लस हो जाएगा, मतलब सर परचेज बैलेंस ऐड होता है। और जब सेल करोगे तो अपोजिट चलेगा। देखो इधर बैलेंस से सेल्स माइनस किया तो ये आपका बैलेंस बचा, और यहाँ से अमाउंट से अमाउंट माइनस किया तो ये आपको बैलेंस बचा। I hope हर एक बच्चे को समझ में आया मैंने क्या कॉन्सेप्ट वहां पे आपको लिखा के दिया है। एंट्री होने के बाद मैंने क्या बताया था, एक सिंपल सा एक लाइन ड्रॉ कर दिया करो। क्लियर है? I hope बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर है। सिक्स के बाद अगर मैं डेट देखता हूं तो सर टेन, पहला टेन का डेट आएगा, तो आप पहले कौन सी एंट्री पास करोगे सर, टेन वाली एंट्री पास होगी, टेन थ्री फोर्टीन के एंट्री। कितना परचेज है सर, टू हंड्रेड, तो मैंने बोला टू हंड्रेड, फिर से रिकॉर्ड करो। और रेट की जब बात होती है सर, रेट है हमारा फोर्टीन, फोर्टीन टू हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एट डबल जीरो, इशू में कोई अमाउंट नहीं। फिर से ध्यान से देखो मैंने क्या बताया था, बैलेंस में प्लस होगा हमारा परचेज, क्योंकि परचेज के टाइम प्लस होता है। कितना दिया सर, इलेवन हंड्रेड, यहाँ पे टू हंड्रेड, तो ये तो इजीली आंसर आएगा, कैलसी टच करने की जरूरत नहीं है। यूनिट से यूनिट प्लस, अमाउंट से अमाउंट प्लस करो। अमाउंट कितना सर, eleven to eighty eight plus करो टू थाउजेंड एट हंड्रेड, मतलब क्या यही तो कॉन्सेप्ट वहां पे लिखा के दिया हो कि नहीं, balance plus purchase, unit unit से प्लस, अमाउंट अमाउंट से प्लस, तो अमाउंट कितना सर, eleven thousand two hundred eighty eight plus two thousand eight hundred,
Fourteen thousand zero
fourteen thousand zero,
double eight.
Fourteen thousand,
Yes.
Fourteen thousand eighty eight ये आपका आएगा। I hope हर एक बच्चे को समझ में आ रहा है। फिर भी किसी बच्चे को कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन अगर क्रिएट हो रहा है तो नीचे ऐड करना, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम लोग देखने वाले हैं।
जब तक बच्चों का कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर तब तक एग्जाम्पल्स आते रहेंगे इसी तरीके से। और आता है कोई भी डाउट कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो बिना सोचे समझे नीचे कमेंट में ऐड किया करो आप लोग। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन में आगे डेट बढ़ाते हैं सर। परचेज में 22 का एंट्री है, लेकिन सेल्स में सर 11 की एंट्री आई है, तो पहले आप ये पास करोगे ना, आप परचेज वाली एंट्री पास करो 11 3 14, सॉरी सेल्स वाली, तो सेल्स की एंट्री में फिर देखो जिसको डाउट कंफ्यूजन था यहाँ सीख लो कितना quantity sir 1000 quantity, sir rate कितना लेना है, तो बहुत सिंपल सा मैंने आंसर दिया था भाई उसके ऊपर बैलेंस में शिफ्ट हो जाओ, रुपीज डिवाइड बाय क्वांटिटी कर दो। जब भी रेट सेल के टाइम फाइंड आउट करना, बहुत सिंपल सा आंसर है 14,088 डिवाइड बाय सर 1300। मैंने इसको हाईलाइट कराया था, फिर से हाईलाइट कराता हूं आपका, फिर से बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला समय इसलिए बहुत बेसिक सी बातें करता हूं। जब भी सेल की बात होगी divide rupees divide by quantity, और मुझे बताओ रेट कितना,
Ten point eighty three.
10.83 multiply 1000, क्योंकि यूनिट मल्टीप्लाई आपका रेट आएगा टोटल अमाउंट कितना
Ten thousand eight hundred thirty. Thirty sir forty thirty sir.
840। अब यहां पे एक चीज ध्यान रखना, ये डिवाइड के पे कितना आया था आपका, डिवाइड पे कितना आया था 10 पॉइंट
Ten point eighty three.
आगे और कुछ की बस।
नहीं और सिक्स ऐसा ऐसा करके।
अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता रहा हूं, ध्यान देना। जब आप डिवाइड यहाँ पे किए उसको रुपीज डिवाइड बाई, तो आपको आ रहा है eight point three eight, ten point eight three,
One second sir.
एक सेकेंड देखो कैल्सी पे आप लोग भी सीखो, बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन जहां बच्चों को थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होगा, ये क्लियरिटी मिलेगी, अदरवाइज नंबर थोड़े से कट होने के चांस होंगे अगर यहाँ पे डिफरेंस दिखेगा।
Ten point eighty three six
अब जैसे यहाँ पे आप लोग देखो 10.836,
nine two three.
बस बस बस, तो आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना पॉइंट के बाद सर 1 2 3, बस तीसरे तक पहुंचना है। और बहुत सिंपल लॉजिक है, ध्यान से देखो इधर, अगर ये तीसरा नंबर ध्यान से सुन लो, क्योंकि अगर आपका प्रॉपर सही गया तो पॉइंट की वजह से जो डिफरेंस आएगा पूरा सम तो नहीं गलत होगा, बट कुछ नंबर, नंबर एग्जामिनर इजीली कट कर लेगा। क्या करना, बहुत सिंपल सा इसका लॉजिक है सर। पॉइंट के बाद पहला दूसरा तीसरा, अगर तीसरा नंबर, बहुत सिंपल लॉजिक है, मैथ्स का ये लॉजिक है, अगर तीसरा नंबर सर 5 है या फिर 5 से बड़ा है, मैंने सेंटेंस रिपीट किया, तीसरा नंबर अगर पॉइंट के बाद 5 है या फिर 5 से बड़ा है तो बगल वाले को एक बढ़ा दो, मतलब 3 की जगह आपको लिखना है 10.84। क्या लिखना है 10.84। I hope समझा। अगर 5 या 5 से ज्यादा है तो एक बढ़ा दो, 5 से कम है सर तो क्या करो, तो सेम लिखना है। इसका मतलब यहां पे कितना होगा 10.83 हटाओ, 3 की जगह पे आएगा 4।
थ्री की जगह करो आप यहाँ पे फोर। क्लियर? I hope बच्चों को समझा मैंने क्या कॉन्सेप्ट समझा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था, बहुत बेसिक चीज़। फुल मार्क्स आपको अगर चाहिए तो प्रॉपर रूल थोड़े से लेके चलना है। कॉन्सेप्ट क्लियर है सर? बिल्कुल। अब ध्यान से देखो इधर सेल का कॉन्सेप्ट है, तो मैंने बोला था भाई यूनिट माइनस यूनिट, तो 1300 माइनस 1000 आप करोगे तो बैलेंस आएगा सर 1300। रुपीज माइनस रुपीज कर देना है सर 1488 माइनस 10,840। माइनस करने के बाद मुझे आप बताओ डिफरेंस कितने का दिखा?
Three thousand two hundred forty eight.
I hope हर एक बच्चे को समझ में आ रहा है। देखो कोई बच्चा टेंशन नहीं लेगा भाई, ये बहुत बेसिक है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, काफी अच्छा एक स्कोर करा के देगा आपके टॉपिक। ठीक है, Cost Accounting का बहुत इंपॉर्टेंट ये पार्ट है। चलिए एंट्री खत्म, सॉरी एंट्री ये आपका टॉपिक मतलब सेल वाले। इसके बाद सर 22 का परचेज है, फिर 30 का सेल है। तो पहले कॉमन सी बात है सर 22 का परचेज एंट्री होगा, तो मैंने बोला 22 का परचेज पहले रिकॉर्ड करो। परचेज की जब बात हुई सर तो कितना 300, देखो कितना सिंपल टॉपिक है 300। रेट कितना सर 11, 11 थ्री आपका हो गया 33 हो गया। सेल तो इस डेट पे हुआ नहीं है। जब आप रिकॉर्ड करोगे तो मैंने क्या बताया था, परचेज बैलेंस के साथ प्लस होता है। 300 प्लस 300 आपका हो गया 600। यूनिट यूनिट से प्लस, अमाउंट अमाउंट से प्लस होता है, तो 3 प्लस 3 हो गया आपका 6, 5 4 8 I think आना चाहिए। टोटल करके देख लो एक बार।
Right
और यहाँ पे एंट्री क्लोज होने के बाद लाइन आपका एक लास्ट एंट्री बच रहा है, कौन सा 30 वाला, तो ये भी मैं करा देता हूं आपका। 30 को आपको क्या दिख रहा है सर, 33 14, क्या दिख रहा है सर, 30 का 200 का सेल दिख रहा है आपका, तो परचेज खाली दिखेगा 200 का सेल। तो सर फिर से एक छोटी सी प्रॉब्लम निकल के आई कि सर रेट कहां से फाइंड आउट करेंगे, तो सिंपल सा मैंने बताया उसके जस्ट ऊपर, उसके जस्ट ऊपर rupees divide by quantity.
ten point ninety one.
आगे
Three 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 three.
अब यहां पे ध्यान रखना, ये पॉइंट वाला कॉन्सेप्ट आपका फिर से मैं क्लियर करा दूं। जैसे डिवाइड देने के बाद आ रहा है आपका 10.913, तो ध्यान रखना आगे नहीं देखना है, तीसरे नंबर तक ही जाओ। तो 10.913 तीसरे नंबर कितना दिख रहा है सर, 5 से छोटा, तो अब आपका ये आंसर रहेगा सर 10.91। मैंने क्या बोला था सर, पॉइंट के बाद 1 2 3 तीसरा नंबर 5 से छोटा अगर है, मतलब सर 1 2 3 4 तक है, तो आपका जो ये नंबर है कोई चेंज नहीं होगा। अगर ये 5 या फिर 5 से ज्यादा होता ना तो इसको हम लोग लिखते हैं सर 10.92 कर देते। I hope clear है कि क्या मैंने बोला है। चलिए कैल्सी उठाइए, मल्टीप्लाई करिए, 200 मल्टीप्लाई 10.91 और फाइनल आंसर बताइए कितना आ रहा है।
Two thousand one One hundred eighty two.
Two thousand
One hundred eighty two.
clear है? I hope बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर है। मैंने बोला था बैलेंस रिकॉर्ड करते टाइम ध्यान रखना, सेल किया आपने 600 में से 200 गया तो आपका आएगा सर यहाँ पे 400 रुपीज, रुपीज से माइनस करके बताओ कितना आ रहा है, यहाँ पे आपकी एंट्री क्लोज हो जाएगी। 6548 माइनस 2182, अमाउंट अमाउंट से minus कितना,
Thousand six hundred sixty six. Four thousand six hundred three hundred.
एक एक Four,
Four thousand three hundred sixty six.
Clear है? I hope बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। और एक चीज़ जो मैं fifo method में हमेशा बोलते हुए आया हूँ, यहाँ पे भी बोलूँगा कि आप लोग को हमेशा क्या करना है, ध्यान देना। अब आप ये कैलसी आपके पास अलाउड है, आप खुद से कर सकते हो, ये टोटल जरूर कर लिया करो रुपीस रुपीस, और यहाँ पे तो आप यही रिकॉर्ड करोगे जो आपका क्लोजिंग बैलेंस है 400 यूनिट का, ये टोटल यूनिट नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, ध्यान रखना अमाउंट का टोटल लिखना जरूरी है, वो भी क्लोजिंग टोटल मत लिखना ना, क्लोजिंग लिखना। ये दो में क्या करना है, टोटल करना है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, क्या पूछा था sir, from the following information आपसे पूछा था sir COGS and closing stock, तो क्लोजिंग स्टॉक तो आपको यहाँ मिल गया सर 4366, बट आपको सीओजीएस नहीं मिला, तो सीओजीएस का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। अब ध्यान रखना बहुत सारे बच्चे यही लिख देंगे सीओजीएस, जो आपका सेल आएगा ना टोटल, और इसी से मैच भी हो जाएगा आपका कि यही आएगा। बट मैंने बताया था आप लोग को सीओजीएस का सर डायरेक्टली कॉन्सेप्ट मत लगाना, आप फॉर्मूला अप्लाई करना। कौन सा फॉर्मूला आपको याद दिला दिया जाए सीओजीएस का, cost of goods sold formula क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे सर परचेज, सॉरी परचेज कहाँ लिख रहे हो डायरेक्टली, पहले आपका क्या आता है सर ओपनिंग स्टॉक, ध्यान रखना ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक में प्लस करो आप परचेज, ध्यान से देखो बहुत सिंपल टॉपिक, परचेज, उसके बाद इसमें से आप माइनस करो क्लोजिंग स्टॉक। अगर मैं इस सम की आपसे बात करूं, इस सम में आपका ओपनिंग स्टॉक ही नहीं दिया था, सीधा ये सम परचेज से स्टार्ट होता। आप ध्यान से देखो ये क्वेश्चन दिखा रहा है, इसका मतलब सर ओपनिंग स्टॉक इस केस में हो जाएगा नील, जीरो हो जाएगा। परचेज का टोटल आप कहां से निकालोगे, जो मैंने आपको बताया परचेज का टोटल, क्लोजिंग स्टॉक तो आपको यही दिख रहा है ना, ये तो आंसर आपने फाइंड आउट किया था फोर थ्री कितना आया था, four three double six, four three double six. Purchase का जब आप टोटल करोगे तो आपको जो मिलेगा वो मिलेगा sir C O G S cost of goods sold. वो मैं लिख देता हूं, परचेज का अमाउंट आप टोटल करके देख लेना, क्लियर है। जो आपका फाइनल आंसर आ रहा है ध्यान रखना 24,600, ये आपका C O G S 24,608। और ध्यान रखना यही आपका ना सेल्स का भी टोटल होगा, क्योंकि एक तरीके से सेल्स को ही सीओजीएस माना जाता है। क्लियर है कि नहीं है? तो परचेज का टोटल भी चलो मैं बता देता हूँ, हर एक बच्चा जरूर मैच कर लेना। 29,700 आपका टोटल आ रहा है, Seven hundred. Clear है? ध्यान से देखना, जरूर इसको प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करना। अभी भी किसी बच्चे को ना इसमें डाउट रहेगा अगर Weighted Average Method में, तो जरूर नीचे कमेंट में ऐड करना, सर डाउट है, कंफ्यूजन है, जो भी आया है, ये जो बेसिक से रूल है वो जरूर ध्यान में रख लेना। बहुत सिंपल सा ट्रिक है, दो से तीन एग्जांपल और प्रैक्टिस करोगे अगर Weighted Average कॉन्सेप्ट के, तो काफी इजी तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आई होप हर एक बच्चे को आज की वीडियो समझ में आई होगी। फिर भी किसी बच्चे को, जैसे मैं बार बार बोलता हूँ, डाउट कंफ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो नीचे कमेंट में ऐड करो, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वीडियो को लाइक करना, अच्छे से कमेंट ऐड करो, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को शेयर करते रहो, ताकि उनको इस चैनल के थ्रू ना बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता रहे। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जहां पे हम लोग बात करेंगे Weighted Average Method के और प्रैक्टिकल क्वेश्चन के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।